नमस्कार दोस्तों, Klient Solutech यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Basic computer course series के इस वीडियो में आज हमारा टॉपिक है what is software, types of software, importance of software, benefits of software and how software are software are created. Software क्या क्यों बनाए जाते हैं। तो let's start. What is software? सबसे पहले तो आप जो स्क्रीन में देख रहे हैं, सबसे पहले एग्जांपल समझ लीजिए, फिर मैं इसका आपको डेफिनेशन बताता हूँ। ये है, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे एक software है। इस software के थ्रू मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये software है। मोबाइल फ़ोन में आप देखते होंगे, ये जो मैं ऐप रन कर रहा हूँ, ये भी क्या है, एक software है। ये जो भी इसमें आपके ऐप्स है अंदर, ये सारे क्या है, software है। ये जो स्क्रीन आप देख रहे हैं, आइकन्स देख रहे हैं, ये टास्क बार देख रहे हैं, टास्क मैनेजर में ये फंक्शन देख रहे हैं, ये सारा क्या है, पार्ट्स ऑफ software. ये software ही है। और ये जो आप सामने देख रहे हैं ये है विंडोज़। ये भी आपको दिखाता हूँ। सर्च बटन में जाके आप सिस्टम टाइप करें और ये देखें, यहाँ लिखा है Windows edition, Windows ten Singh Microsoft corporation all right reserve. ठीक है, ओके। सो ये सब कुछ क्या है, software है। इसी के साथ आप ये वर्ड डॉक्यूमेंट राइटिंग के लिए जो हम software यूज करते हैं, ये जो आप देख रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, तो ये भी क्या है, software है। किसके लिए यूज होता है? डॉक्यूमेंट राइटिंग और एडिटिंग के लिए। ये भी एक software है। इस तरह का कोई और अन्य बहुत से software है। गूगल क्रोम हो गया, फोटोशॉप फोटो एडिटिंग के लिए होगा, Google Chrome for internet surfing या माइक्रोसॉफ्ट एज सफारी ये इंटरनेट सर्फिंग के लिए हो गया। तो ये सारा क्या है, software है। अब बात आती है software होता क्या है एग्जैक्टली, इसको हम किस तरह से डिफाइन करेंगे। सो what is software? तो software is a group of programs, functions, objects and procedures and classes that is de- developed or created to generate specific output or specific output, specific output ये आप रखें। So software is a group of programs, functions, जिसके जो इस तरह से बनाया गया, इस तरह से प्रोग्राम किया जाता है ताकि वो एक आउटपुट क्रिएट कर सके सीपीयू को यूज करके, कंप्यूटर को यूज करके। ये आपको मैं सिस्टमेटिकली बताता हूँ। देखो, आप गूगल क्रोम ओपन करें, गूगल में जाए और टाइप करें Klient Solutech. ये मैं आर्टिकल में आपको ले जा रहा हूँ जो इसके बारे में मैंने लिखा है, आप इसको ओपन करें, जो लिंक आ रहा है Klient Solutech का, ये यहाँ पे what is computer software. So यहाँ जो हमने software यूज किया ये टाइप करने के लिए, ये क्या था, ये भी एक software है। इसको इस तरह से बनाया गया है ताकि ये जो यूजर इनपुट है, जो मैं टाइप कर रहा हूँ, ये जो मैं टाइप कर पा रहा हूँ, ये क्या है, इनपुट, और ये जो मैं सामने देख पा रहा हूँ ये क्या है, आउटपुट। तो इसको बनाया इस तरीके से गया ताकि ये मेरी जो भी कंप्यूटर यूजर है उसकी इनपुट को रिसीव करे, ये चाहे ये software है चाहे कोई भी है, और उस पर आउटपुट जनरेट कर सके। बीच में ये जो यूज होगा वो सीपीयू यूज होता है। सो, एक बार दोबारा इसको ओपन ये देखें, what is computer software. Computer software और software is a group of programs, functions, procedure, objects and classes that is developed to receive input and out, uh, use, uh, input from the user and that is processed by a computer CPU to generate output. जो software होता है उसके जरिए आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन जो है वो ऑटोमेट कर सकते हैं। अगर कोई बार-बार आपको कोई काम करना पड़ा, अगर आप उसको software यूज करेंगे तो उसमें वो जल्दी हो जाएगा। और इसमें क्या है कि आप ये बिलियंस ऑफ डाटा जो है आप प्रोसेस कर सकते हैं। ठीक है, तो जो software that work systematically, objectively and, uh, sequentially और प्रोसीजरल, और इसी वजह से कंप्यूटर मोस्ट पावरफुल है, बिकॉज, uh, जो इसका स्पीड है, जो एक्यूरेसी है और स्टोरेज है और जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो बहुत फास्ट है as compare to human beings. So software इसको और ज्यादा पावरफुल बनाता है। अब आता है types of software. Software कितने प्रकार का होता है? तो मेनली software जो है दो प्रकार का है, सिस्टम software और एप्लीकेशन software. सिस्टम software वो होता है जिससे कंप्यूटर चलता है, और एप्लीकेशन software वो होता है जो हम कंप्यूटर में चलाते हैं। For example Android mobile phone में आप एंड्रॉयड क्या है, एंड्रॉयड क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है या सिस्टम software क्या है, हम सिस्टम software को ऑपरेटिंग सिस्टम भी बोल सकते हैं। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, विंडोज। एप्पल कंप्यूटर में जो ऑपरेटिंग सिस्टम वो कौन सा है, मैक। एप्पल मोबाइल फोन में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, आईओएस। इस तरह लाइनेक्स। ये क्या है, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर को फंक्शनल बनाता है। बोलने का मतलब है कि हम इनपुट आउटपुट को यूज कर सकते हैं अगर कंप्यूटर फंक्शनल है।
और दूसरा, अगर आप जो एप्लीकेशन Software है वो कंप्यूटर को यूजफुल बनाता है। अगर मान लीजिए आपके कंप्यूटर में खाली ऑपरेटिंग सिस्टम ही है, विंडो ही है, बाकी कोई अदर डॉक्यूमेंट ये नहीं है, जैसे मान लीजिए एमएस ऑफिस नहीं है, एडिटिंग का कोई Software नहीं है, तो वो क्या है, वो यूजफुल नहीं बन पाएगा। आप बेसिक चीज़ें तो कर सकते हैं, आप ब्राउजिंग कर सकते हैं, जो बेसिक एप्लीकेशन जो विंडोज़ के साथ आती है या तो वो तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो यूजफुल नहीं बन पाएगा। यूजफुल कब बनेगा? जब हम उसमें एप्लीकेशंस इंस्टॉल करते हैं। और Software जरूरी क्यों है? Software कंप्यूटर में उतना ही जरूरी है जैसे शरीर में आत्मा है। अगर शरीर में आत्मा नहीं होगी, बॉडी में अगर आत्मा नहीं होगी तो हमारे कान, आंख, नाक, कान ये नहीं चलेंगे, हमारी स्टोरेज मेमोरी नहीं चलेगी। ऐसी कंप्यूटर में है। आप कंप्यूटर में कोई Software इंस्टॉल नहीं कर सकते, कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर पाएंगे अगर इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम इसलिए जरूरी है क्योंकि ये कंप्यूटर को फंक्शनल बनाता है। एप्लीकेशन Software इसलिए जरूरी है क्योंकि ये कंप्यूटर को यूजफुल बनाता है। आप इसको और ज़्यादा पावरफुल बना सकते हैं Software के जरिए। अब Software कैसे बनाया जाता है? देखिए, Software बनाने का जो तरीका है ये आइडिया से शुरू होता है। एक idea to solve the problem, कोई प्रॉब्लम है उस स्पेसिफिक प्रॉब्लम को, या कॉम्प्लेक्स वर्क है उस, या रिपीटेड वर्क है जो बार-बार करना पड़ रहा है या जिसको हम ऑटोमेट कर सकते हैं, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी सॉफ्ट-, Software बनाया जाता है। फिर नंबर टू, Software इनोवेशन के लिए बनाया जाता है। अगर कोई पुरानी चीज़ है उसको अपडेट करना है या कोई नया, नई टेक्नोलॉजी पैदा करनी है, उत्पन्न करनी है, तो उसके लिए भी Software बनाया जाता है। और थर्ड है बिजनेस, कॉमर्स के लिए भी Software बनाया जाता है। मनी मेकिंग, पैसा बनाने के लिए, कमाने के लिए भी Software बनाया जाता है, उसको सेल करके एज अ बिजनेस, इसलिए Software बनाया जाता है। Software बनाने के लिए टारगेट ऑडियंस होती है, कौन से लोगों के लिए Software बनाना है, कंपनीज के लिए बनाना है, आम पब्लिक के लिए बनाना है। ये जैसे मान लीजिए गूगल पे है, एक पेमेंट एप्लीकेशन है, तो वो कोई भी उस एप्लीकेशन को यूज कर सकता है, तो वो भी एक Software है। ऐप्स हो गया, ऐप्स की फुल फॉर्म है एप्लीकेशन, तो इसके लिए Software बनाया जाता है। ये पूरा आर्टिकल में लिखा है, आप इसको ध्यान से पढ़ें। और आपके लिए Software का क्या यूज है? अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप प्रोग्रामिंग करके आप Software डेवलपमेंट की फील्ड में जा सकते हैं, प्रोग्रामिंग सीख के। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आप Software यूज कर सकते हैं, जिससे आपके बिजनेस को मैनेज करने में, रिपोर्टिंग में और उसकी कॉस्ट को रिड्यूस करने में हेल्प मिलती है। इसी तरह से अगर आप एक आम आदमी हैं तो उसके लिए यूज़ है कि वो डेली लाइफ के जो वर्क है, जैसे document writing, editing, email, marketing या बेसिक वर्क जो होता है कंप्यूटर में, वो वो कर सकता है। Software बनाने के लिए स्पेसिफिक लैंग्वेजेस, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का यूज़ किया जाता है, फ्रेमवर्क का, फ्रेमवर्क का यूज़ किया जाता है, जो मैं आने वाले videos में आपको बताऊंगा। तो जो आज का वीडियो था ये था Software के ऊपर। ये जो भी आप देख रहे हैं ये सारा क्या है, Software है। ये जो आप ब्राउजर ओपन है ये भी एक Software है।
और Software मैंने आपको बताया दो प्रकार के होते हैं, सिस्टम Software और एप्लीकेशन Software. Software क्या होता है? Group of programs, procedures, objects and classes and functions that is created to generate output through CPU. CPU का यूज करके आउटपुट जनरेट करने के लिए उसका यूज किया जाता है और बिना Software के कंप्यूटर का कोई यूज नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम से फंक्शनल बनता है, एप्लीकेशन Software से यूजफुल बनता है। That is.